Dear students, today we are going to run the 10th chapter of your General English of class 10th. प्यारे विद्यार्थियों, आज हम कक्षा दसवीं की general English का lesson 10 जो है उसकी Exercise पढ़ने जा रहे हैं। इस चैप्टर का नाम है the tribute second, means ये आदरांजलि या श्रद्धांजलि का दूसरा हिस्सा है और इसको लिखा है दास वेनोर ने। तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले आपके इस Exercise में वर्ड पावर है, शब्द सामर्थ्य है। इसमें देखते हैं कि क्या है। पहला क्वेश्चन देखिए, search the text for the meaning of the following phrases. नीचे दिए गए वाक्यांशों की मीनिंग के लिए आप चैप्टर में आए हुए एक शब्द को तलाशिए। मतलब अनेक शब्दों के एक शब्द लिखना है। तो जैसे देखिए, the area immediately around a place, एक ऐसी जगह जो आपके बिल्कुल नज़दीक हो, जो आपके बिल्कुल आसपास हो, आसपास के इलाके को क्या कहते हैं? तो उसको इस चैप्टर में विसिनिटी बोला गया है। विसिनिटी मीन्स होता है आपकी आंखों से आसपास जितना भी क्षेत्र दिख जाए। फिर दूसरा है to take hold of something suddenly because you are afraid, किसी चीज को अचानक पकड़ लेना क्योंकि आप डर गए हैं, you are afraid, इसको एक शब्द में क्या कहेंगे? तो इसका एक शब्द में आंसर है क्लच। क्लच मीन्स होता है जकड़ कर या कस कर पकड़ना। तीसरा है to put things in an untidy pile, चीज़ों को अव्यवस्थित तरीके से ढेर लगा देना, इसको क्या कहते हैं? अनटाइडी मीन्स अव्यवस्थित, तो उसको हीप कहते हैं। चौथा है not influenced by your emotion, यदि आप अपनी भावनाओं से प्रभावित नहीं होते हैं तो उसे क्या कहते हैं? तो उसको डिस्पैशनेटरी बोलते हैं, डिस्पैशनेटरी। और अगला लास्ट है क्वाइटली आर सीक्रेटली, चुपके चुपके, चुपचाप या चोरी छुपे, उसे क्या कहते हैं? उसको एक शब्द में स्टील्थली बोलते हैं, चोरी छुपे। उसके बाद अगला क्वेश्चन है add appropriate prefixes to the given words to make antonyms. नीचे आपको कुछ शब्द दिए गए हैं, इसमें आप प्रीफिक्स जोड़िए, उपसर्ग जोड़िए, यानी इनके आगे इनमें से कोई एक शब्द लगा दीजिए और ऐसा अगर आप करते हैं तो आपका एंटोनिम्स बन जाएगा, विलोम शब्द बन जाएगा, जो दिया गया शब्द है उसका जस्ट अपोजिट वर्ड बन जाएगा। <clears throat> तो जैसे नोन है तो नोन में अगर आप यू एन लगा दें तो ये अननोन हो जाएगा। इसी प्रकार पॉसिबल में इम लगा दें तो इम्पॉसिबल हो जाएगा। लाइक में डिस लगा दें तो डिसलाइक हो जाएगा। काइंड में अन लगा दें तो अनकाइंड, ग्रेटफुल में ungrateful, connect, disconnect, regular, irregular, responsible, irresponsible. तो प्रीफिक्स यानी एक ऐसे लेटर्स का समूह होता है जो किसी शब्द के आगे लगता है, लेकिन उसकी अपने आप में कोई मीनिंग नहीं होती है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। प्रीफिक्स का ही एक छोटा भाई समान समकक्ष सफिक्स होता है। हिंदी में उसको प्रत्यय कहते हैं। प्रत्यय यानी ऐसे शब्द जो किसी शब्द के बाद में जुड़ते हैं और उसके अर्थ को बदल देते हैं। जैसे यहाँ लिखा है gardener is a word made of two words garden and E R. तो गार्डन जो है ये रूट वर्ड है और ई आर उसका सफिक्स यानी प्रत्यय है। Make new words from the following words. नीचे दिए गए शब्दों से कुछ नए शब्द बनाइए, लेकिन आपको जोड़ना किसको है सफिक्स के रूप में, ई आर, आर और ओ आर को। तो जब यहाँ देखते हैं आपके पास ये शब्द दिए हैं और इधर साइड आपको ई आर, आर या ओ आर जोड़कर नए शब्द बनाना है। जैसे पहला है रूल, अब इसमें ई अंतिम में है, आर बस जोड़ दें तो बन जाएगा रूरल। रूल मीन्स नियम और रूरल मीन्स नियम, शासन करने वाला। दूसरा है कंट्रीब्यूट, तो कंट्रीब्यूटर हो जाता है, यहाँ ई हटकर ओ आर जुड़ जाता है। फिर तीसरा है टीचर, आप इसको जानते हैं अच्छे से, टीच है, इसमें ई आर जोड़ देते हैं तो ये टीचर बन जाता है। डू से डूअर बन जाता है। गवर्न, गवर्नर, ध्यान रखिएगा ई आर लग रहा है कि O R, and trait, traitor, O R. तो इस प्रकार से ये कुछ शब्द थे, इसमें आप प्रीफिक्स या सफिक्स जोड़ दिए तो ये नए शब्द बन गए। जैसे टीच मीन्स पढ़ाना और टीचर पढ़ाने वाला, यानी पूरा अर्थ ही चेंज हो गया। तो इस प्रकार से हमने प्रीफिक्स और सफिक्स देखा। चलिए देखते हैं अगला section, how much I have have I understood. हमने कितना सीखा है, हम चैप्टर को पढ़े हैं उसके आधार पर हम क्या प्रश्नों के उत्तर दे पाते हैं, यदि दे पाते हैं तो कितना। तो उसमें पहला सेक्शन है आंसर द क्वेश्चंस. इन प्रश्नों के उत्तर दीजिए। वन आर टू सेंटेंसेस, एक या दो सेंटेंसेस में, दो वाक्यों में। चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। What change did Babri notice in the behaviour of his nephews and sister in law. Babri ने अपने भाभी और भतीजों के व्यवहार में क्या चेंज या बदलाव पाया या देखा?
तो आंसर देखिए, बबरी नोटिस्ड that, Babri ने यह देखा कि his nephews did not rush, उसके भतीजे दौड़ते दौड़ते नहीं आए, टुवार्ड्स हिम, उसकी तरफ, हाउलिंग, चिल्लाते हुए, here is uncle. पहले क्या है कि आज जब उस ये बबरी जाता था घर तो उसके भतीजे जोर जोर से चिल्लाते थे कि चाचा आए, चाचा आए, लेकिन आज कोई भी दौड़ते हुए नहीं आया। His sister in law also did not come from the kitchen, और उसकी जो भाभी थी, सिस्टर इन लॉ थी, वो भी किचन से बाहर नहीं आई, टू रिसीव हिम, उसकी अगवानी करने के लिए, उसका, अ, अभिवादन करने के लिए। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन है, why did Babri's mother leave the place where the division was taking place? Babri की माँ बंटवारे वाली जगह से क्यों चली गई? आंसर है, Babri's mother left the place because the scene of the division might have been piercing. Babri की माँ उस बंटवारे की ब-, जगह से चली गई क्योंकि जो बंटवारे का दृश्य है, सीन ऑफ द डिवीजन है, जो बंटवारे का दृश्य है वो उनको चोट पहुंचा सकता था। पियर्सिंग माने वैसे तो हो सकता है चीड़ फाड़ देना, घुसेड़ देना, कुछ भी, लेकिन यहाँ पियर्सिंग का मतलब है कि कष्ट पहुंचाना। हो सकता है कि बंटवारे की वजह से उनको कष्ट होता। How did the second brother behave at the time of division? बंटवारे के टाइम में उसके दूसरे भाई ने किस प्रकार का बिहेव यानी बर्ताव या व्यवहार किया? तो answer, the second brother behaved like a butcher's knife. दूसरे भाई ने कसाई के चाकू की भांति व्यवहार किया। He whispered in his wife's ear several times. वह अपनी पत्नी के कानों में सेवरल टाइम्स यानी कई बार विस्पर्ड यानी फुसफुसाया, टू डिस्कस थिंग्स, बंटवारे की चीज़ें डिस्कस करने के लिए। He was emotionless, वह भावना शून्य हो गया था, उसमें भावनाएं नहीं बची थी। Question number four, who propose to buy the share of the land given to Babri? Babri को दी गई जमीन को खरीदने का प्रपोजल यानी प्रस्ताव हु किसने दिया था? तो answer, Babri's second brother proposed to buy the share of the land given to Babri. Babri के दूसरे भाई ने बबरी के हिस्से में आई जमीन को खरीदने का प्रस्ताव दिया था। क्यों? क्योंकि वो जानता था कि इसको भुवनेश्वर में रहना है तो यह हमको बेच देगा तो हम इसमें अपना खेती बाड़ी करेंगे। Question number five, how has the author described the paddy field? Author ने धान के खेतों का वर्णन कैसे किया है? ऑथर यानी लेखक, डिस्क्राइब माने वर्णन, पैडी फील्ड्स यानी धान के खेत। Answer, Author says that, author बोलता है कि he could feel the imprints of his elder brother's feet. वह अपने बड़े भाई के इम्प्रिंट्स यानी पदछाप, इम्प्रिंट्स मीन्स होता है निशान। कौन से निशान? बड़े भाई के पैरों के, हथेलियों के और फिंगर्स के निशान देख पा रहा है एवरीवेयर, हर जगह, ऑन the paddy field, धान के खेत में। His sweat was sparkling, उनका पसीना चमक रहा है, स्पार्कल कर रहा है, like pearls in the field, जैसे कि वह खेत में मोती हों, मतलब उनकी मेहनत खेतों में दिख रही थी। Question number 6, why did Baburi give paper slip to his elder sister in law? Baburi ने अपनी बड़ी भाभी को एक कागज की पर्ची, पर्ची क्यों दी थी? Answer, Baburi gave the paper slip to his sister in law because he had no courage to face his elder brother. Baburi ने अपनी बड़ी भाभी को उस कागज का टुकड़े इसलिए दिया था क्योंकि he had no courage, उसके पास साहस नहीं बचा था to face his elder brother, अपने बड़े भाई का सामना करने का। इस प्रकार से आपके सेक्शन ए के question answer कंप्लीट होते हैं। Now we are moving just to the second section. Answer these questions 3 और 4 सेंटेंसेस। इन प्रश्नों के उत्तर आपको 3 या 4 वाक्यों में देना है। चलिए पहला question, describe the preparation made for the division in Baburi's house. Baburi के घर में बंटवारे की जो प्रिपरेशन थी, तैयारी थी, उसका वर्णन कीजिए। किस प्रकार से तैयारी चल रही थी? तो answer, 7 और 8 people gathered in their courtyard. 7-8 लोग उनके आंगन में इकट्ठा हुए। कोर्टयार्ड मीन्स आंगन। टू मॉनिटर द डिवीजन, बंटवारे का निरीक्षण करने के लिए। All the household articles were heaped, सारा का सारा घरेलू सामान इकट्ठा किया गया इन द कोर्टयार्ड, आंगन में ही। All the movable and immovable properties were to be divided, सारी की सारी चल और अचल संपत्ति, movable and immovable property were to be divided, बांटा जाना था इन 3 पार्ट्स, 3 हिस्सों में। The 3 brothers were present but their mother was not there. उस बंटवारे के समय तीनों भाई तो उपस्थित थे लेकिन उनकी माँ वहाँ उपस्थित नहीं थी।
उसके बाद question number second, write a short note on the Babri's elder brother. Babri के बड़े भाई पर एक छोटी सी टिप्पणी लिखिए, छोटा सा नोट लिखिए। तो आंसर देखिए, Babri's elder brother was very sincere to his duty. Babri के बड़े भाई जो थे वह अपने कर्तव्यों के प्रति बहुत ही सिंसियर थे। He was a noble and kind man. वह एक सभ्य और दयालु व्यक्ति थे। He put his wrist watch in the heap of household. वह अपनी घड़ी, हाथ की कलाई की घड़ी उन सामानों के ढेर में रख दिए। यद्यपि although it had close attachment with him, यद्यपि वो घड़ी उनके बहुत निकट थी, उनसे उनका जुड़ाव था। Once he put his blanket in the author on the author to protect him from cold. एक बार तो उन्होंने अपना ब्लैंकेट अपने छोटे भाई को ठंड से बचाने के लिए उसके ऊपर उड़ा दिया था ताकि इसको ठंड ना लगे। इसके बाद question number three, describe Babri's feeling while walking in the fields. खेत पर चलते समय, खेत की मेड़ों पर चलते समय बबरी की भावनाओं को व्यक्त कीजिए। बबरी की क्या भावनाएं थीं जब वह खेत में अपने बड़े भाई के साथ अपने हिस्से की ज़मीन देखने जा रहा था? तो आंसर देखिए, Babri felt the presence of his elder brother everywhere. Babri अपने बड़े भाई की प्रेजेंस यानी उपस्थिति एवरीवेयर हर जगह देख पा रहा था। In the field his he could feel the imprints of his elder brother. वह अपने बड़े भाई के जो इम्प्रिंट्स हैं, निशान हैं, वो देख सकता था, जैसे कि उनके हथेलियों के निशान, फिंगर्स के निशान एंड फीट के निशान। His sweat was sparkling like pearls. उनका पसीना खेत में मोतियों के समान चमक रहा था। इन द पैडी फील्ड, धान के खेतों में। He was deeply moved. Babri बहुत बदल गया था, उस वो हृदय, उसका हृदय परिवर्तन हो गया था। Question number four, how did Babri pay tribute to his elder brother? Babri ने अपने बड़े भाई के के प्रति श्रद्धांजलि या आदरांजलि कैसे व्यक्त की? तो आंसर देखिए, Babri paid tribute to his elder brother by handing over a slip of paper to his sister in law. Babri ने एक पेपर का छोटा सा टुकड़ा अपनी भाभी को सौंप कर अपनी श्रद्धांजलि अर्पित की। अब वो कागज़ के टुकड़े में क्या था? इन विच ही सेड, उसमें उसने लिखा था कि ही वाज his land, कि उसके बड़े भाई ही उसकी ज़मीन है। From where he could harvest everything, जहाँ से वह कुछ भी उपजा सकता है। हार्वेस्ट मीन्स होता है उपजाना। इन लाइफ, कहता है वह ज़िंदगी में बड़े भाई से कुछ भी सीख सकता है, उसको ज़मीन जायदाद की आवश्यकता नहीं है। He asked his elder brother to accept the fields of his share. उन्होंने, उसने अपने बड़े भाइयों, बड़े, बड़े भाई से अनुरोध किया था कि वह उसके हिस्से की ज़मीन को एक्सेप्ट कर लें। इस प्रकार से आपके section A, section B, prefix, suffix, antonyms ये इस चैप्टर में, आ, समाप्त होते हैं। अगले चैप्टर के वीडियो के साथ हम फिर उपस्थित होंगे। तब तक के लिए आप सभी का शुक्रिया।